नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
cm Hemant Soren ईडी के सामने हुए पेश, पूछताछ जारी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के ऑफिस पहुंच चुके हैं। कड़ी सुरक्षा के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी दफ्तर पहुंचे। उनके छोटे भाई बसंत सोरेन उन्हें ईडी दफ्तर तक छोड़ने आए थे। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के द्वारा समन जारी किए जाने के बाद गुरुवार को ईडी के सवालों का जवाब देने के लिए Ranchi के एयरपोर्ट रोड स्थित ईडी दफ्तर पहुंच गए हैं। कड़ी सुरक्षा के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी दफ्तर पहुंचे। गौरतलब है कि सीएम से पूछताछ करने के लिए ईडी के कई वरीय अधिकारी एक दिन पूर्व ही Ranchi पहुंच चुके हैं। ईडी के बुलावे पर ईडी के दफ्तर पहुंचे हेमंत सोरेन से पूछताछ शुरू हो गई है। आपको बता दें कि सीएम हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद हेमंत सोरेन गुरुजी को प्रणाम कर ईडी दफ्तर के लिए निकले और अब उनसे पूछताछ शुरू हो गई है। इससे पहले आपको बता दें कि चर्चा इस बात की भी थी कि मोराबादी मैदान में लोगों से मिलने और इस बात की भी चर्चा थी कि लोगों के साथ ही भी दफ्तर जाएंगे, लेकिन हेमंत सोरेन अकेले ही ईडी दफ्तर पहुंचे हैं। Ranchi के मोराबादी मैदान में ढोल नगाड़ों के साथ जेएमएम कार्यकर्ताओं का महाजुटान। राज्य के विभिन्न क्षेत्रों से जेएमएम कार्यकर्ताओं का जुटान Ranchi के मोराबादी मैदान में हुआ है। यहां से पार्टी कार्यकर्ता कांके रोड स्थित सीएम आवास पहुंचे। यहां कार्यकर्ताओं ने ईडी के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बता दें कि सुबह दस बजे से ही Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं का मुख्यमंत्री आवास के बाहर जमावड़ा लगना शुरू हो गया था। राजधानी Ranchi में झामो का महाजुटान हुआ है। सत्तारूढ़ पार्टी के कार्यकर्ता ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में जुटे। राज्य भर से कार्यकर्ता इस महाजुटान में शामिल हुए। वहीं ढोल नगाड़े लेकर पहुंचे समर्थकों ने दिसोम गुरु शिबू सोरेन जिंदाबाद, हेमंत सोरेन जिंदाबाद के नारे भी लगाए। होमगार्ड को सेवा मुक्त किए जाने का आदेश रद्द। होमगार्ड मुख्यालय के सेवा मुक्ति संबंधी आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। इस सुनवाई में Jharkhand हाई कोर्ट ने होमगार्ड को नौकरी से हटाने के फैसले को खारिज कर दिया है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट के न्यायाधीश आनंद सेन की अदालत में होमगार्ड मुख्यालय के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने मामले में सभी पक्षों को सुनने के बाद होमगार्ड मुख्यालय द्वारा होमगार्ड को सेवा मुक्त किए जाने के आदेश को रद्द कर दिया है। दरअसल होमगार्ड मुख्यालय ने वर्ष 2017 में सेवा मुक्ति संबंधी आदेश दिया था। उसी सेवा मुक्ति के आदेश के खिलाफ रवि मुखर्जी, अखिलेश सिन्हा और अन्य होमगार्ड जवानों ने हाईकोर्ट में वाद दायर की थी। ईडी के सामने पेशी से पहले सीएम सोरेन ने कहा, संभव नहीं इतना बड़ा घोटाला। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी कार्यालय जाने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि मैं अधिकारियों से पूछूंगा कि इस कार्रवाई की वजह क्या है।
एक मुख्यमंत्री पर इतना बड़ा आरोप इतने हल्के ढंग से लगाया गया। सीएम ने कहा है कि जिस प्रकार मुझे समन किया गया गलत है कि मैं देश छोड़कर भागने वाला हूं। उन्होंने कहा है कि महागठबंधन सरकार के गठन के बाद से इसे गिराने के लिए षड्यंत्र की जिस पनडुब्बी को अंदर अंदर चलाया जा रहा था वो समन के रूप में बाहर आया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि इस राज्य का बजट देखिए, यहाँ प्रतिदिन एक हज़ार रुपये की भी कमाई नहीं है, वहाँ एक हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला बहुत असंभव बात लगती है। उन्होंने अपने ऊपर लगे सभी आरोपों को निराधार बताया है। ईडी ऑफिस के बाहर धारा 144 लागू। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ के दरमियान हंगामे की आशंका के मद्देनजर ईडी कार्यालय के आसपास धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू की गई है। Ranchi सदर अनुमंडल दंडाधिकारी दीपक कुमार दुबे की ओर से जारी पत्र में इसकी जानकारी दी गई। ये अगले आदेश तक जारी रहेगा। पत्र के मुताबिक हिनू चौक से होटल ग्रीन एक्सर्स तक एयरपोर्ट रोड तथा रोड के 100 मीटर के दायरे में निषेधाज्ञा लागू की गई है। इस दौरान किसी प्रकार के धरना प्रदर्शन, जुलूस या बैठक की अनुमति नहीं दी जाएगी। प्रतिबंधित इलाके में हथियार लाना भी मना है। Jharkhand के स्कूली छात्र छात्राओं को पढ़ाया जाएगा सड़क सुरक्षा का पाठ। अब विद्यालयों में विद्यार्थियों को सड़क सुरक्षा का पाठ पढ़ाया जाएगा। भीड़ वाले स्थानों में वाहन स्पीड का ध्यान रखने, मोबाइल फोन का प्रयोग न करने, हेलमेट पहनने, यातायात नियमों व चिन्हों का पालन करने आदि के बारे में जानकारी दी जाएगी। केवल यही नहीं, स्कूल परिसर की दीवारों पर यातायात नियम प्रदर्शित करने वाले स्लोगन भी लिखे जाएंगे। छात्र छात्राओं में जागरूकता लाने के लिए शिक्षक अभिभावकों के साथ बैठक भी करेंगे। इसके अलावा समय समय पर यातायात और परिवहन विभाग के जानकारों को बुलाकर सड़क सुरक्षा के बारे में छात्र छात्राओं को जागरूक किया जाएगा। इसका मुख्य उद्देश्य है कि सड़क हादसों में कमी लाना। इसके लिए अभिभावकों को भी जोड़ने को कहा गया है। वैसे छात्र छात्राएं जो दोपहिया वाहन से विद्यालय आते हैं, उन छात्रों पर पूरा तरह से प्रतिबंध लगाया जाएगा। बिलिंग करने वाले ऊर्जा मित्रों को लेना होगा उपभोक्ताओं से हस्ताक्षर। उपभोक्ताओं के घर में बिल निकालने वाले ऊर्जा मित्रों को अब हाउस विजिट फॉर्म भरना होगा। बिजली बिल में लगातार हो रही गड़बड़ी को रोकने व बिना किसी के घर गए बिजली बिल निकालने वाले ऊर्जा मित्रों पर अंकुश लगाने के लिए Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने यह नई योजना बनाई है। इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। बता दें, ऊर्जा मित्र फॉर्म भर कर ही कार्यालय आ रहे हैं, जिससे यह पता चल रहा है कि वह कितने घरों में विजिट किए हैं। फार्म में ऊर्जा मित्रों को कंज्यूमर नंबर, उपभोक्ता का नाम, मोबाइल नंबर, एनर्जी बिल का किलोवाट, बिल निकालने की तिथि, ऊर्जा मित्र का अपना नाम, एरिया मोबाइल व डिवीजन व सब डिवीजन सभी फॉर्म में भरना पड़ रहा है। इसके अलावा उपभोक्ता का हस्ताक्षर भी ऊर्जा मित्रों को इस फॉर्म में लेना है।
सिमडेगा में पीएलएफआई उग्रवादियों ने पावर ग्रिड निर्माण में लगे जेसीबी में लगाई आग। सिमडेगा जिले के कोलेबिरा थाना क्षेत्र के नावाटोली पंचायत के कोलेबिरा हरिजन कॉलोनी के समीप हो रहे पावर ग्रिड निर्माण कार्य में लगी जेसीबी व ट्रैक्टर को पीएलएफआई ने आग के हवाले कर दिया। घटना बुधवार रात करीब साढ़े ग्यारह बजे की है। इस दौरान उग्रवादियों ने निर्माण कार्य में लगे रात्रि गार्ड से निर्माण कार्य के संबंध में जानकारी ली व निर्माण कार्य में लगे कर्मियों व नंबर मांगा और साथ में पेट्रोल लेकर आए उग्रवादियों ने ट्रैक्टर व जेसीबी को आग के हवाले कर दिया। Jharkhand फुटबॉल रेफरी बोर्ड को एआईएफएफ से मिली मान्यता। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने Jharkhand रेफरी बोर्ड को मान्यता दे दी है। लगभग सात बरस के बाद राज्य में रेफरी बोर्ड को नई जीवनी मिली है। इससे Jharkhand के विभिन्न जिलों के कुल 1500 रेफरियों के लिए आगे का रास्ता भी खुल गया। अब इनको एआईएफएफ के रेफरी कार्यक्रम और रेफरी परीक्षा में बैठने का मौका मिलेगा। इस वर्ष धनबाद में Jharkhand फुटबॉल एसोसिएशन का चुनाव सह एजीएम हुआ था। इसमें Jharkhand रेफरी बोर्ड का गठन करने के बाद इसे एआईएफएफ को भेज दिया गया था। Jharkhand रेफरी बोर्ड के नए चेयरमैन गोविंदपुर के रेफरी सुरेंद्र बहादुर सिंह होंगे। Raghubar das ने कहा, पत्नी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए हुई बैठक। हेमंत सोरेन की सरकार अपनी काली करतूत के कारण मुसीबत में है। मुख्यमंत्री रहते हुए अपने नाम पर पत्थर का खदान लिया, अपने विधायक मंत्री को खदान दिया। सीएम अपने बचने के लिए नहीं बल्कि अपनी पत्नी को सीएम बनाने के लिए विधायकों की बैठक बुलाई है। उक्त बातें पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के केंद्रीय उपाध्यक्ष Raghubar das ने कही। वे बुधवार को चाईबासा स्थित भाजपा जिला कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। बता दें, श्री दास ने कहा है कि हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बने हैं तब से जनता असुरक्षित महसूस कर रही है। उन्होंने कहा है कि राज्य में भ्रष्टाचार, भय और आतंक के कारण Jharkhand की जनता आक्रोशित है। Jharkhand का अस्तित्व मिटाना चाहते हैं राज्यपाल, मंत्री मिथिलेश। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रवर्तन निदेशालय के लिए रवाना होने के बाद प्रदेश के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने गुरुवार को विस्फोटक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर एक एटम बम गिर गया तो Jharkhand का अस्तित्व मिट जाएगा। Jharkhand क्या पूरा देश खत्म हो सकता है। वहीं स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि सरकार की आगे की क्या रणनीति है उस पर सार्वजनिक रूप से कुछ नहीं बोलेंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता और हेमंत सोरेन कैबिनेट में मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि सरकार कैसे बनती है ये सबको पता है। संख्या बल के आधार पर सरकार बनती है। बावन विधायकों का समर्थन हमें हासिल है। Jharkhand में सरकार गिराने की हर साजिश को हम नाकाम करेंगे।
cm Hemant ने रवि केजरीवाल पर लगाए गंभीर आरोप। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने ईडी को एक चिट्ठी लिखी है। इसे लेकर वो आज गुरुवार को ईडी कार्यालय गए। इसमें उन्होंने लिखा है कि मेरी सरकार आने के बाद से पत्थर खनन से मिलने वाली रॉयल्टी में वृद्धि दर्ज की गई है। गौरतलब है कि Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के समक्ष पेश हुए। इससे पहले उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भाजपा पर जमकर हमला बोला और अपने ऊपर लगे सारे आरोपों को बेबुनियाद बताया। उन्होंने कहा है कि मेरे द्वारा किए गए विकास कार्य रास नहीं आ रहे हैं, इसलिए बीजेपी सरकार को अपदस्थ करने की कोशिश में लगी हुई है। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से मुझे समन भेजा गया है उससे ऐसा लगता है कि मैं देश छोड़कर भाग रहा हूं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.